वाईगुर्जी का खालसा वाईगुर्जी की फते स्टेपिंग स्टोन पंजाबी रीडर छेवेच तोहनो सार्यानो जी आयां मैं अर्शंदर पालकौर आज़त्वाडे लेई पाठ नंबर तेई लेके हाजर हां चलो चलिए नमा पाठ सिखे साड़ा आज़ता पाठ है सिख तेवहार होला महला सब तो पहला असी आखे शब्दान दे अर्थ सिखांगे ताजो पाठ सानु सिखना सौखा हो जाए जजबा, सेंटिमेंट, महत्तव पूरण, इंपॉर्टेंट और सिगनिफिकेंट शस्तरबाजी, स्वार्डमन्शिप, कोड़स्वारी, होर्स राइडिंग, मेला या मेले, फेर और फेर्स कुमदे, रूम अराउंड, सदियां, सैंचरीज, मन्या जान्दा, इस बलीवड, नगरकिरतन, प्रोसेशन डूंगा, डीप, मजबूत, स्ट्रॉंग या फर्म, जड़े, स्टड़ड, नकली, फेक, हुकम पालदे, फॉलवड ओजर, कौतक, मार्वलस एक्ट्स, लाडलियां, बिलवड, पदर, लेवल और स्केल, इकठे या कठे, तुगेदर रांग किसे वी चीजनो सोना बना दिन दे हन, हुली रंगांदा तेवहार है, हुली बारे बौत कहाणियां हन, साच हन, जान नहीं, कोई नहीं जान दा, इस दिन सब हिंदू इकठे होके गलियां विच कुम दे हन, एक दूसरे उते रांग सुटते हन, खोश हन दे हन, सिख खोली नहीं, पर हुला महला मना दे हन, हुला महला, हुली तो अगले दिन मनाया जान्दा है, सब तो वड़ा हुला महला, अनांदपुर साहिब विच मनाया जान्दा है, गुरू गोबिन सिंग जी ने जाद लोकानू खोली मनादे देख्या, ता उना ने इस दिन नू कोई डूंगा मतलब देना चाया, गुरू जी चौने सन के सिख्खा मेंच बहादरी दा जज़वा मजबूत हुए, उना नू शस्तर सिख्खन दा मौका मिले, कोड़स्वारी सिख्खन दा मौका मिले, अते सिख्ख कौम ताकतवर बने, उना ने इस दिन दा खूला महला गुरू गोबिन सिंग जी ने बाई फरवरी 1701 नू अनांदपुर साहिब दे किला खूलगड साहिब विच मनाया, तो आशी देख दिया के खूला महला गुरू आध किस्टरा होए, गुरू जी ने जिदो हुली मनाओदे लोका नो देख्या सी, उना ने सोचिया कि बाई सोना समा है, बाई सोना एहे देन होवेगा जो मैं सिख्ख वास्ते कुछ नमा कर सक्दा हां, सिख्खन कुछ नमा सि जड़ा जजबा बहादरी दा मिजबूती दा जजबा पर सकदा ते सिखानु कोड़स्वारी ते होर शस्तर शस्तर हुंदे वेपन ट्रेनिंग जडिया है ता जो सेख जुलम दा मकावला कर सकन ते अपनी सेल्फ डिफेंस कर सकन सो गुरुजी ने एस देननु होली देननु उस तो अगले दिन होला महला दे नाम देनाल मनोना शिरू की तत ए सिखानु एक खास तेहवार देता गुरु गोविन सिंग जी ने खुले महले दे दिन हजारां दी गिंती विच सिख अनानदपुर साहब पहुंच तेहन अनानदपुर साहब तो आनू पता है केसगड साहब उथे जड़ावसाखी वाले दिन गुरु साहब ने उथे खालसादी सिर्जना कीती सी इस देन हर थांते निहांग सिंग नजरां देहन ओ अपने आपनो गुरु दियां लाड लियां फॉजां केंदेहन लाड लियां बिलव्ड फॉजां, we know that army, right? निहांग सिंग सेर्टों पैरां तक कड़ें, किर्पान, बर्चें, चक्रा अते कटारानाल सजे हुन देहन तो ए दे विच्चो कुछ जड़े कड़े जिस तरह सी असी भी पहन देहन ते किर्पान जड़े हैं अम्रत्तारी सिंग पैन देहन, इस तो इलावा बर्चे, चक्कर, कटारा, ए जड़े हा गया, छोटे-छोटे, बड़े-बड़े, शस्तर हुन देहन निहांग सिंग एक वक्री ही पचान रख देहन, ओ खत्रे तो मौत तो ने डर दे, हर वेले योद ले तियार रहन देहन, योद की हुन दे, लड़ाई, राइट, वार, तियार रहन देहन, अते किसे भी मो तो मुक्त हुन देहन, मोग हुन दे, मो इस प्यार और अटेच्मे उस तो मुक्त हुन देहन, निहांग शबद दा मतलब हुन देहन, दार तो रहत, दार, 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 सेलिबरेटेड देखार हुला महला सेम इस बिफोर समा सब्तों वदिया देखंदा निजारा हुंदा है जाद हजारा निहांग सेंग कोड़ें आते हाथियां उते चड़के शस्तरा नाल अपने कौतक दिखांदे हन नगर किरतन भी हुंदे हन जिस्विच निशान साहिब पा संगत पिū较 पिछे एक गुरद्वारे तों दूसरे गुरद्वाड़े थोर जानदे हन किरतन दरबार सजाय जानदे हन बच्चों, नगरकिर्थन तो अड़े लिए कोई नवी गाल नहीं, तो सी दर्शन कीते हुए होनगे जरूर नगरकिर्थन दे, बच्चे यूबासिटी भी जान दे होन, आसी सेनोज़े गुर्द्वारे वेच भी नगरकिर्थन कर दे हां, ते जिस्ट्रा कई वारी से अमरीका दे कालीफोर्निया स्टेेट विचGameの लॉपयीड है बहुत वड़े पदर ते मनाया जन्दा, वड़े पदर ते मनाया जन्दा मतलब at very large scale है ना, बहुत स्टेटां तो संगतां, गतका, जथे, रागी, टाडी अते कथाकार इथे आके अनांदमान दे हन, so वखbonे वखये, संगतां बहुत हैं हना, गतका वाले जथे, जनाने गतका करदेे जड़े, रागी जथे, गातां करदेने, उसे नाल-नाली टाडी वारांगोन वाले जड़े हन, ओ बहादरी दे दियां गल्ला, गुरु सहeb दियां गल्ला, ते सहवजाद्या नी बहादरी, तो शिहिदानी सिंहदानी बहादरी दियां वारंगों देने, तो कथाकार इत्या के अनाधमान देने, कथा कर देने, संगयदुना सब्दा अनाधमान दी है, इस देनो सिख Olimpics देन भी क्या जानदा है, क्योंकि इस देन सिख, जिड़े सिख Martial Arts वाला देन होंदा है, तो इ इस पार्ट ते विच ग्रैमर ए पार्ट लंबा सी ते दी एक्सरसाइज भी काफी एदिया होन गिया सो तुसी बहुत त्यान देना लेना नो करना तुसी अब तस्वीरा इप देख साइदे जो दोसी निहांक सिंगा दी गल की तीसी गुरु दी लाडलियां फोजान ते ओना पहरावा अपना एक खास तरादा होन था ते अथे असी देख देया के जड़े सिंग है गया दो कोड कि संग तो कि संगत थे ङुए भुत ला सांगत है किनना इकार चैट एक तो किन्नी संगत थे हुए रॉनिकां लगया हुए याने सल क्लीर नहीं पर फिर विर्हीं तुसी देख साकदें किन्नी वड़ी संगत है किनना इकाठ으 minute सिख ते वहार होला महला grammar point change these singular feminine nouns to plurals so असी देख रहे हैं थे कि जड़ा feminine noun ending in consonant मुक्ता देवी चैंड होंदा है ता असी किसरा उनो plural बनाओने है उते कन्ना ते बिंदी लगाके so इस तरह जिसरा दर्टाडे को ले वी शबद है संगत तुसी लिखोगे संगता इसे तरह बाकी शबदा नो तुसी plural बना होगे ते एक थोड़ा नवा कॉंसेप्ट है जड़ो feminine noun जड़ा है कन्ना ते बिंदी दे ना एंड होंदा है गाह ते फिर असी भावा एड कर दे होदे आसी गाह नहीं लिखते है बार आसी गाह मावा लिखते है ठीक है ते असरा भार करोगे संगर कर दा काम इन प्रशना दे ठीक उत्तर लिखो खुले महले दा दूसरा ना की है आसी हुनेवे क्यासी शिक्ख ओलमपिक्स देन ही क्या जनद है निहांग शबद दा मतलब की है निहांग फिरले सुन देया तो असी भी पड़े है निहांग सिंगा दे पहरावे बारे तिन गला लिखो तुसी यथे देख रहे हो निहांग सिंगा दा पहरावा बहुत खास तरांदा है खास अट्रेक्शन वाला है तुसी यथे देविचों पढ़के उदे बारे तेन गला लिख सकते हो इन आ प्रशना दे ठीक उतर चुनो होला महला किस गुरू जी ने शुरू कीता सी तुस्तादे को ले तेन आंसर ने उन आ देविचों होली तो एक दिन बाद गुरू गोविन सिंग जी ने जा अनानदपुर सहे विच इदेविचों सही उत्तर जड़ा सही जवाव अंसर तुसी चौन के लिखोगे गुरू गोविन सिंग जी ने होला महला क्यों शुरू कीता सी ओ चौन्दे सान के सिख रंगा नल खेड सकन एड़ा है ओ इस दिननों कोई डूंगा मतलब देना चौन दे सन जिसनाल के सिख होर भी बहादर कौम बाढ़ सकन गुरू गोविन सिंग जी ने इस दिन सिख खानू नकली जंगा करन कोड़सवारी करन शस्तर बाजी होर बहादरी पर एक उतक दिखान दा हुकम कीता सही आंसर तुछे लब होगे लिखे हिस्से आपस विच जोड़के पूरे वाक बनाओ तो आड़े को ले दो set of sentences हुंदे या उन्ना देनाल एक meaningful sentence तुसी बनाओगे ते जड़ा सही तो आनो लगे है तुसी देखना होले महले ते निहांग सिंग की कर देने इना विचो तुसी answer लबना है होले महले नू जा निहांग सिंग सिर्थो पैरां तक बहुते एते हुआर एदर answers है किरपाना बर्शियां कडियां चक्रां ते कटारा नाल सजे हुंदे हन कौन असी पढ़े आसी तेड़े fearless हुन देने निहांग सिंग है ना गतका कोड़सवारी अतिश अस्तर बाजी देखा तक दिखाँ देने कौन दिखाँ देने तुसी पार्ट पढ़ोगे सुनोगे फिर तुसी answer करना गुर्द्वारे विच मनाए जान्दे हन केड़े तो हर सिख Olympics देन भी क्या जान्दा है किसनों सिख Olympics देन क्या जान्दा है तुसी ओहो answer ठीक जोडना देना ते फिर बाख बनाना कौपी गुर्मखी नंबर एंड पंजाबी वर्ड्स इन दे टेबल ए तो अड़े कुले गुर्मखी शब्द ते नंबर है किया 181, 182, 183, 184, 185, 186, 187, 188, 199, 190 ते ए तुसी ते कौपी करने ने शब्दानो उना दे मतलब नाल जोड़ो इस शब्द है गया इदर मतलब लिखे हुए है असी पाठ दी शुरू दे विच भी है सिख दे हां ते हुन तो आदे को ले अथे भी लिखे हुए ने शब्द तुसी ओना विचो सही शब्दे नाल और दी डेफिनेशन दे नाल उनो जोड़ना जस्बा महत्तव पूरण शस्तर बाजी कोड़सवारी इकठे या कठे कठे असी इस तरह भी लिख लेने हां ने करके भी मजबूत सदियां मन्या जान्दा नगर कीरतन नकली कौतक दूंगा अगे है बुद्वार करदा काम सोट दीज वर्ड इन दा फॉलोईंग कैटेगरी इस दिन हर थांते निहांग सिंग नजरों देहन ओ अपने आपनों गुरुदियां लाडलियां फॉजां केंद निहांग सिंग सिर्तों पैरांता के कड़यां किरपाना बर्चयां चक्रा अते कटारा नाल सजे हुन देहन निहांग सिंग एक वक्री ही पछान रख देहन हर विले युद ले इतियार हन देहन अते किसे वी मोगतों मुक्त हुन देहन ओ खत्रेतों मौतों ने डरते निहां So, तुसी एदे विचो नाउंस देखने ने, वर्ब्स एथे लिखनी हैं, जडी एदे विच वर्ब्स आई हैं, एजटिटिव लिखोगे तुसी, So, words with एड़ा in them, right? So, तुसी पार्ट्स आउप स्पीच आवखरे वखरे वखरे, तुसी ओना नो लिखोगे नाल, फिर एड़ा दे नाल, जड़े शब्दों दे ओनाल, तुसी लिखोगे. वीरवार करदा काम, हमेशा दी तरह, टाइमर सेट करके एलेक पढ़ना है कि नेमिंट लगे, तुसी रिकॉर्ड करना है, ते पहला तो बेटर पढ़न दी कोशिश करनी है, ठीक है जी, पहला तो ठीक ते वदिया पढ़न दी कोशिश करनी है, ते फास्ट, फ्लूएंस इताड़ी जड़ी होनी चाहिधी है, अरवानगी तो अड़ी, पहला तो बेटर होनी चाहिधी है, बेटर होनी चाहिधी है, तुसीं बहुत चंगी तरहां इस पार्टनों पढ़ना ते सिखना ठीक है जी जदों कोवेड ती सिचुएशन ठीक होगी अगले साल वाइगुरुदी मेरना लसी होला महला दे दर्शन कार सकांगे गुर्द्वारा सब जा सकांगे ठीक है जी इना कहके मैं हुन इते ही बंद कर दी हां फते बलाये जी वाइगुर जी का खालसा वाइगुर जी की फते